नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker की यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रीजनिंग के 5 अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये रीजनिंग का पार्ट नंबर 101 है। दोस्तों हम आपके लिए रीजनिंग पार्ट वाइज करा रहे हैं, मैथ पार्ट वाइज करा रहे हैं और पार्ट वाइज में दोस्तों हम उन प्रश्नों को शामिल करते हैं जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होते हैं, जो बार बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले आप मैथ और रीजनिंग के सारे पार्टों को जरूर देख लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन यहां से सारे कवर हो जाए। और इन सभी प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान ट्रिक भी बताएंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहला प्रश्न। देखिएगा दोस्तों, पहला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने के लिए आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं है, सेकेंडों में सॉल्व किया जाता है। क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन है दोस्तों, एक लड़की की ओर इशारा करते हुए एक पुरुष ने कहा, वह मेरे बेटे के भाई की मां के बेटी की बेटी है, उस लड़की का उस व्यक्ति से क्या रिश्ता है? यह क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन कभी भी आपके एग्जाम में आएंगे तो आपको ये नहीं कि ऐसे इमेज बनाने लगेंगे, पुरुष का लड़की का ऐसे इमेज बनाएंगे, उसके बाद से फिगर बनाएंगे, तो इसमें क्या लगेगा दोस्तों, टाइम ज्यादा लगेगा और कंफ्यूजन ज्यादा होगी, ठीक है, और प्रश्न जल्दी सॉल्व नहीं होता है। ऐसे प्रश्नों के लिए क्या करिए दोस्तों, आप अपने आप को इस प्रश्न में शामिल कर लीजिए, तुरंत आंसर मिल जाएगा। कैसे सॉल्व किया जाता है देखिए, आसान तरीका बता रहा हूं। देखिए कह रहा है दोस्तों, एक लड़की की ओर इशारा करते हुए एक पुरुष ने कहा। मान लीजिए दोस्तों पुरुष कौन है, आप हैं, ठीक है, और एक लड़की की ओर इशारा करते हुए आप बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, वह मेरे बेटे के भाई। आपके बेटे का भाई कौन होगा दोस्तों? देखिए आप पुरुष की जगह पे अपने आप को रखिएगा, ठीक है। तो बोल रहा है वह मेरे बेटे के बेटे के भाई। अब बताइए बेटे का भाई कौन होगा? आपका बेटा ही होगा, ठीक है, कि माँ। अब बताइए बेटे की भाई यानी कि आपके बेटे की माँ आपकी कौन लगेगी? पत्नी लगेगी, ठीक है। देखिए अब यहां से आगे बढ़िएगा थोड़ा, बेटे के माँ की बेटी, अब की बेटी कौन होगी दोस्तों? यानी आपकी पत्नी की बेटी, यानी आपकी बेटी, ठीक है। फिर कह रहा है की बेटी है, यानी कि आपकी बेटी की बेटी है, ठीक है। तो पूछ रहा है दोस्तों उस लड़की का उस व्यक्ति से क्या रिश्ता है, ये पूछ रहा है। तो बताइए दोस्तों आपकी बेटी का बेटी जो है, आपकी बेटी की बेटी है, वो आपसे किस प्रकार से संबंधित है, वो आपकी क्या लगेगी दोस्तों, ये बताना है। तो बताइए क्या लगेगी, आपकी बेटी की बेटी क्या लगेगी दोस्तों? आपकी पोती लगेगी। क्या लगेगी? पोती लगेगी। अब देखिए पोती किस ऑप्शन में है दोस्तों, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर इसमें किसमें है, डी में। तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और लास्ट में दोस्तों हम आपसे एक प्रश्न भी पूछेंगे। प्रश्न टेस्ट के तौर पर रहेगा, होमवर्क के तौर पर रहेगा, जिसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन।
देखिएगा दोस्तों ये दूसरा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ पे एक श्रृंखला दी गई है यानी सीरीज दी गई है और सीरीज में दोस्तों एक संख्या गलत है, उसी की क्या करना है दोस्तों, पहचान करना है। तो कैसे पहचान करेंगे, देखिए श्रृंखला से रिलेटेड कभी भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो क्या करेंगे, श्रृंखला के संख्याओं को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे। ध्यान से देखने का मतलब है दोस्तों ये देखिए 1001 है, ये 8001 है, ये 27001 है, ये 63,999 है, ये क्या है दोस्तों 1,25,001 है। ठीक है, तो देखिए अब आपको करना क्या है दोस्तों, देखिए अब थोड़ा सा दिमाग लगाना है। आप चाहें तो इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, सबके अंतर्गत क्या है दोस्तों, सबके पीछे क्या है, एक है। ठीक है, और देखिएगा इसके पीछे एक नहीं है तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे कोई ये मेथड नहीं होता है। ठीक है, ऐसे कोई कैसे बता सकते हैं एक नहीं है तो नहीं हो सकता, लेकिन इसको दोस्तों एक मेथड से यानी एक तरीके से आपको बताना पड़ेगा कि कौन सा ऑप्शन होगा। देखिए ये जो दोस्तों 1001 है ना, ये क्या है दोस्तों, ये 10 का क्यूब प्लस 1 है। 10 का क्यूब का मतलब क्या होता है समझा दूं दोस्तों, यहां समझ लीजिएगा। 10 का क्यूब का मतलब होता है 10 गुने 10 गुने 10, यानी 10 दहा में 100 दहा में 1000, और इसमें क्या किया, एक जोड़ दिया। उसी प्रकार से दोस्तों ये जो 8001 है ना, ये क्या है दोस्तों, ये 20 का क्यूब प्लस 1 है। ठीक है, 20 का क्यूब का मतलब वही हुआ 20 गुने 20 गुने 20, 20 20 हम 400 और 400 गुने 20 करेंगे तो क्या होगा, 8000 होगा, और प्लस 1 कर देंगे तो 8001 हो जाएगा। ठीक है, ये देखिएगा जो 27001 है ना, ये क्या है दोस्तों, ये 30 का क्यूब प्लस 1 है। ठीक है, अब आगे दोस्तों ये है ना 63,999, ये क्या है दोस्तों, ये 40 का क्यूब माइनस 1 है। 40 का क्यूब क्या होगा, 64,000 होगा। ये 64,000 में से एक कम किया है। आगे क्या है दोस्तों, 1,25,001 है ना, ये क्या है दोस्तों, ये 50 का क्यूब प्लस 1 है। तो देखिए इसमें गलत संख्या कौन सी होगी, गलत संख्या आपकी हो जाएगी 40 का क्यूब माइनस 1। क्यों हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ 10 का क्यूब प्लस 1 है, 20 का क्यूब प्लस 1 है, आगे देख चलेगा तो 30 का क्यूब प्लस 1 है, आगे क्या होना चाहिए दोस्तों, 40 का क्यूब प्लस 1 होना चाहिए, और उसके आगे 50 का क्यूब प्लस 1 दिया है। इसलिए दोस्तों इस श्रृंखला का गलत संख्या क्या होगा, 63,999। देखिए 63,999 किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और क्वेश्चन दोस्तों आपको अच्छे लगते हैं, समझ में आते हैं तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर भी फटाफट कर दीजिए दोस्तों, फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो, शेयर आप जरूर किया करिए दोस्तों, काफी मेहनत लगती है आप लोगों को समझाने में। तो करना क्या है दोस्तों, बस आपको शेयर करना है। चलिए लाइक और शेयर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन देखिएगा। तीसरा क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, निम्न कौन सा रेखा चित्र निम्नलिखित शब्दों के बीच के संबंध को दर्शाता है। वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, वेन डायग्राम बनाना है किनके बीच दोस्तों, फर्नीचर, प्लास्टिक और लकड़ी के बीच। ठीक है, तो देखिए दोस्तों ऐसे प्रश्न आए तो क्या करेंगे, पहले भी आपको बताया हूं ना वेन डायग्राम कैसे प्रश्न सॉल्व किया जाता है, कैसे किया जाता है।
आपको दोस्तों विचार करना होता है कि ये जो शब्द दिए गए हैं कौन कौन से, फर्नीचर, प्लास्टिक और लकड़ी, इनमें आपस में रिलेशन कैसा है, संबंध कैसा है, एक दूसरे से ये कैसे संबंधित है। तो चलिए हम बताते हैं कैसे सॉल्व किया जाता है। कौन कौन से शब्द दिया गया है, फर्नीचर, प्लास्टिक, लकड़ी। तो फर्नीचर क्या होते हैं दोस्तों, फर्नीचर आपको पता है क्या होता है, और प्लास्टिक क्या होता है दोस्तों ये भी आपको पता है, लकड़ी क्या होता है ये भी आपको पता है। तो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा ध्यान देना है, ये जो फर्नीचर है ना ये कॉमन हो जाएगा। कॉमन हो जाएगा कहने का मतलब है ये बीच का एक हो जाएगा। कहने का मतलब इसलिए है कि जो फर्नीचर होते हैं दोस्तों, जो मेज कुर्सी टेबल वेबल होते हैं, तो ये क्या होते हैं दोस्तों, ये प्लास्टिक के भी बने होते हैं, ये लकड़ी के भी बने होते हैं। यानी जो कुछ फर्नीचर, कहने का मतलब है कुछ फर्नीचर दोस्तों क्या होते हैं, प्लास्टिक के भी होते हैं, कुछ फर्नीचर लकड़ी के भी होते हैं। यानी इसका वेन डायग्राम कैसे बनेगा, इस टाइप से बनेगा। अब देखिए इस टाइप से किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर देखेंगे ए में है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिए यहाँ पे दोस्तों एक चीज और बता दूं, अगर यहाँ लकड़ी ना दे के दोस्तों लिख दे लोहा, ठीक है, तो लोहा भी दे देगा तो भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए ही होगा, क्योंकि दोस्तों कुछ फर्नीचर हो जाएंगे। देखिए फर्नीचर का ये एक सर्कल बना लेंगे, कुछ फर्नीचर आपके प्लास्टिक के भी होते हैं, कुछ फर्नीचर लोहा के भी होते हैं। लोहा के होते हैं कि नहीं, कुर्सी मेज जो लोहा के भी होते हैं, यानी ऐसे भी हो सकता है लोहा भी ना दे यहाँ पे, ठीक है, तो लोहा दे दे तो भी आप प्रश्न को ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। लकड़ी भी देगा तो आपका आंसर यही होगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसके लिए मैं बहुत आसान तरीका आपको बता रहा हूं, सेकंडों में सॉल्व किया जाता है ऐसे प्रश्नों को। बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कैसे सॉल्व करें। देखिए आसान तरीका बता रहा हूं, पहले क्वेश्चन को आप पढ़िएगा अच्छे से। क्वेश्चन ये कह रहा है दी गई श्रृंखला में लुप्त अक्षर की पहचान करें। दोस्तों यहाँ खाली जहां जगह है ना, यहाँ पे कौन सा अक्षर समूह आएगा ये आपको बताना है। तो ठीक है, मैं बता रहा हूँ कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में कभी भी आएंगे तो आप क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले आप सारे अक्षरों को काउंट करेंगे। इस यानी कि ये जो श्रृंखला है ना, ये सीरीज है ना, इसमें टोटल कितने अक्षर हैं। देखिए काउंट कैसे करना है मैं बता रहा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8, जो खाली है उसे भी काउंट करेंगे। 9 10 11 12 13 14 15, कितने हैं दोस्तों 15, यानी 15 है। टोटल कितने अक्षर है 15, जो खाली स्थान है उसे भी काउंट करिए, यानी टोटल इसमें कितने अक्षर होने चाहिए 15, ठीक है। अब देखिए ये जो 15 है ना, आप इसको क्या करेंगे दोस्तों, इसका फ्रैक्शन करेंगे। फ्रैक्शन कहने का मतलब है दोस्तों 15 किन संख्याओं से कटेगा, 3 से कटेगा, 5 से कटेगा, 1 से कटेगा और 15 से कटेगा। तो इसमें देखिए 3 और 5 से ये 15 कटेगा, क्लियर है, 3 और 5 से कटेगा ना। तो इसमें क्या करना है दोस्तों, आपको एक यहाँ पे ग्रुप बनाना है, या आप 3 3 का ग्रुप बना लीजिए या 5 5 का ग्रुप बना लीजिए, ठीक है। तो देखिए ज्यादातर क्या होता है, जब 15 होते हैं ना तो 3 3 का ही ग्रुप बनता है, ठीक है। 5 5 का ग्रुप कब बनता है, 3 3 का ग्रुप कब बनता है, हम बता रहे हैं। देखिए यहाँ पे ग्रुप जो बनेगा वो कितने कितने का, 3 का या 5 का बनेगा। अब देखेंगे इसमें ध्यान से देखिए कौन कौन से इसमें अक्षर दिए गए हैं। तो देखेंगे बी है, ए है, सी है, अब आगे भी देखेंगे तो ABC, यानी इसमें दिख क्या रहा है दोस्तों, ABC, तीन ही अक्षर दिख रहे हैं, ठीक है। तो तीन जब अक्षर दिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे दोस्तों, तीन तीन का ग्रुप बनाएंगे, ठीक है। तीन तीन का ग्रुप बनाने का मतलब है आप तीन तीन पे ऐसे क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। तीन पे यहाँ पे भी, तीन पे आपका यहाँ पे भी हो जाएगा, तीन पे यहाँ पे भी हो जाएगा, ठीक है। देखिए तीन पे यहाँ पे हो रहा है, देखिए कहीं पे गलत हो रहा है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हाँ देखिए रुकिए मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए ये पहला गलत हो गया है, 1 2 3 यहाँ पे होगा, ठीक है। फिर देखिए 1 2 3 यहाँ पे हो जाएगा, फिर 1 2 3 यहाँ पे हो जाएगा, फिर 1 2 3 यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया, 3 3 हो गए। अब देखिए अब करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे तीन ही अक्षर दिख रहे थे ABC, पहले वाले में बी और ए दिया है, क्या बच गया है दोस्तों, सी बच गया है, ठीक है। दूसरे वाले में देखिएगा सी और ए दिया है, बच क्या गया है दोस्तों, बी बचा है, ठीक है। अब देखिए अब आगे वाले में देखिएगा सी और ए दिया है, बचा क्या है, बी, जो बचा है हम उसको भर रहे हैं। अब आगे वाले में देखिएगा सी बी दिया है, बचा क्या है, ए, ठीक है। अब आगे वाले में देखिए बी ए दिया है, बचा क्या है, सी। तो इसको थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे दोस्तों दिख जाएगा। देखिए ये कैसे चल रहा है दोस्तों, C B A C B A C B A C B A C B A, यानी कि ये ऐसे चल रहा है। तो हम लोगों ने दोस्तों भरे क्या है हम लोग बताइए, पहले वाले में सी भरे हैं, दूसरे वाले में बी भरे हैं, तीसरे वाले में भी बी भरे हैं, और उसके बाद से दोस्तों चौथे वाले में ए भरे हैं, पांचवें वाले में क्या भरे हैं, सी भरे हैं। तो यानी क्या भरा जाएगा, C B B A C। अब देखिए C B B A C किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, और इस टाइप के भी क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक चीज और बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ में कमजोर छात्र हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों मैं सेकंड वाले चैनल पे, सेकंड वाले चैनल का नाम एग्जाम फिनिशर है, आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं। उस पर दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। कुछ दिनों में दोस्तों मैथ की जब वहां सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगी तो दोस्तों आप भी मैथ के प्रश्नों को सेकेंडों में सॉल्व करने लगेंगे। दोस्तों आप जाइए उस चैनल पे, उस चैनल से आप जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लीजिए। आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, यूट्यूब पे सर्च करना है एग्जाम फिनिशर, या नीचे दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डायरेक्ट जाके उस यूट्यूब से जुड़ जाइए। उस चैनल से जुड़ेंगे तो आपको काफी प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो उस चैनल से भी आप जरूर जुड़िए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा ध्यान से और ये कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने देखिएगा इन पांच प्रश्नों में से कितने प्रश्न आपको आते थे। आप क्या करिए, टेस्ट के तौर पे भी सारे प्रश्नों को लिया करिए। जैसे पांचवा प्रश्न है, वीडियो को पॉज करिए, अपने आप से भी सॉल्व करने की कोशिश किया करिए और आप जरूर ये बताइएगा दोस्तों कि आपने क्या इस प्रश्न को सही कर पाए हैं कि नहीं कर पाए हैं, एक वीडियो देखने के बाद किए हैं, ठीक है, ये जरूर बताइएगा। और एक चीज बता दूं दोस्तों, आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमसे जरूर जुड़ जाइए, यानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ प्रोवाइड करता हूँ जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होते हैं, इसलिए दोस्तों आप हमसे जरूर जुड़िए।
चलिए पांचवा क्वेश्चन देखिएगा। पांचवा क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। लुप्त अंक मतलब मिसिंग नंबर कहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा लास्ट वाला जो फिगर है यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, देखिए जब दोस्तों पूछे यहाँ पे यानी लास्ट वाले में पूछे तो आप देखेंगे दूसरे वाले में 18 कैसे आया, पहले वाले में 12 कैसे आया। जैसे दोस्तों इसमें 12 आया है, दूसरे वाले में 18 आया है, उसी प्रकार से दोस्तों हम तीसरे वाले प्रश्नवाचक चिन्ह पर संख्या लाएंगे। तो देखिए करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे 12 कैसे आया, तो ये 3 5 2 4 यानी इन्हीं चारों संख्याओं को कुछ करके 12 लाया है। तो चलिए हम इसको करते हैं। अगर दोस्तों मैं बोलूं आप इन सभी संख्याओं को जोड़ लीजिए तो 5 3 8, 8 4 12, 12 2 14, क्या हो रहा है दोस्तों जोड़ने पे ये 14 हो रहा है। 14 में से 2 कम कर देंगे तो क्या होगा, 12 होगा। चलिए फिर देखते हैं, 6 2 8 हो जाएगा, 8 और 5 सॉरी 8 और 3 11, और 11 में 5 जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या होगा, 11 और 5 जोड़ेंगे, सॉरी 11 और 5 जोड़ेंगे तो 16 होगा। और 16 में दोस्तों क्या करेंगे, 16 में से 2 घटाएंगे तो क्या होगा, 14 होगा, और यहाँ पे 18 दिया होगा। यानी प्रश्न ये ऐसे सॉल्व नहीं होगा। अब क्या करेंगे, इसके लिए आसान तरीका बता रहा हूँ। देखिए जब ये ऐसे सॉल्व नहीं होगा तो कुछ इसको दूसरे मेथड से सोचेंगे, कुछ अलग मेथड से। देखिए अब देखिए 5 है, 3 है, 4 है, 2 है, इन्हीं को कुछ करके 12 लाना है। तो चलिए आपस में इनको गुणा कर लेते हैं। इधर से 5 3 15 और 15 चौको 60, 60 दूना के 120, गुणा करने पे क्या आया दोस्तों 120 आया, और लिखा क्या है 12। अगर जो इसको हम 10 से भाग कर दे तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा कि नहीं, 12 होगा। चलिए आगे वाले को भी इसी तरह देखते हैं। 5 6 के 30, 30 दूना के 60 और 60 तिहाई 180, क्या हो रहा है 180। 180 को भी 10 से भाग कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 18 होगा। देखिए 18 यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए इसी प्रकार से हम आगे वाले को देखते हैं। ये देखिए 5 गुने 2 करेंगे तो 10, 5 दूना के 10, 10 दूना के क्या हो जाएगा 20, और 20 नवा क्या हो जाएगा दोस्तों 180। गुना करने पे क्या आया 180 आया, 180 आया है। फिर 180 को दोस्तों 10 से भाग कर देंगे तो 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा 18, यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पे आना क्या चाहिए दोस्तों 18। देखिए 18 किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिए ज्यादा कुछ नहीं किया है दोस्तों, इन सभी संख्याओं को आपस में गुना किया है, 10 से भाग कर दिया है। सभी संख्याओं को आपस में क्या किया है, गुना किया है, 10 से भाग कर दिया। लास्ट वाले को भी किए तो 180 आया, 10 से भाग किया 18, यानी इसका आंसर क्या हो गया 18। तो इसको बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, और लाइक शेयर दोस्तों जरूर कीजिएगा, क्वेश्चन आपको अच्छे लगते हैं तो। देखिए अगला क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा, होमवर्क का क्वेश्चन है, टेस्ट का क्वेश्चन है दोस्तों, ये आज का प्रश्न है। इसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। जिन दोस्तों को नहीं पता इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, रीजनिंग का पार्ट नंबर 100 देख लेंगे। पार्ट नंबर 100 का दोस्तों क्वेश्चन नंबर 5 है। पार्ट नंबर 100 में इसको फुल डिटेल में मैं समझाऊं इस टाइप के प्रश्नों को कैसे बिना पेन उठाए सेकंडों में सॉल्व किया जाता है। पार्ट नंबर 100 आपको मिलेगा कहां दोस्तों, इसका लिंक यहाँ ऊपर आई बटन पे दे दिया दोस्तों, यहाँ आई बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्ट पार्ट नंबर 100 देख सकते हैं। एक चीज और बता दूं दोस्तों, जो नए स्टूडेंट है उनके लिए बता दूं दोस्तों ये Pancham Publisher की ई बुक है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप दोस्तों रेलवे की एग्जाम देंगे, एसएससी की एग्जाम देंगे या अदर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस ई बुक को आप लेंगे कहां से? दोस्तों इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, उस लिंक पर क्लिक करके इस ई बुक को आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या भी होती है, यह Pancham Publisher का कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस ई बुक को दोस्तों मैं खुद देखा हूँ, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, जो बार बार आपकी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस ई बुक को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए और जुड़ जाइए हमसे ताकि आपको डेली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।